हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे गुड़हल के पौधे के बारे में, जो कि आपने थंबनेल पे देख ही लिया होगा कि मैं किस बारे में आज बात करने जा रही हूँ। तो वीडियो में आगे बढ़ने के लिए पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक लाइक का बटन दबाइए और वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं आप। तो चलिए बात करते हैं गुड़हल के पौधे में क्या दिक्कत आती है। देखिए, आप देख पा रहे होंगे गुड़हल में जो है कलियाँ खिल के अच्छे से फ्लावर मेरा बनने लगा है, बहुत सुंदर सा। और ये इस महीने में ही फ्लावरिंग हुई है मेरी, अगस्त के महीने में। लेकिन इससे पहले इस पौधे में कभी एक दो फ्लावर आए हैं, लेकिन इस तरीके से कभी भी नहीं आए हैं। इसमें क्या फर्टिलाइज़र दिया है उसके बारे में तो मैं बात करूँगी ही, लेकिन इसमें प्रॉब्लम की भी बात कर लेती हूँ। जिनके भी पौधे में कलियाँ आ रही होंगी बहुत सारी, लेकिन वो फूल में कन्वर्ट नहीं हो रही होगी, ये प्रॉब्लम आ रही होगी पहली। दूसरी प्रॉब्लम ये आती होगी कि कलियाँ आती है पर पीली पड़ जाती है और गिर जाती है, वो खिल नहीं पाती है। तीसरी प्रॉब्लम ये आ रही है कि कलियाँ बन ही नहीं रही होगी। तो इनमें से अगर कोई भी प्रॉब्लम आपके पौधे पे आ रही है तो ये वीडियो बिल्कुल सही आपके लिए बनी है। आप इसको चेकआउट कीजिए अच्छे से और जिस तरीके से मैं बता रही हूँ आप उस तरीके से जो जो बताऊँ वो आप काम कीजिए अपने पौधे में। तो डेफिनेटली आपको कलियाँ भी आएँगी, बहुत सारी आएँगी और फूल में भी अच्छे से कन्वर्ट हो जाएँगी। ये मेरा जो पौधा है ना ये कौन सी वैरायटी का है ये तो पता नहीं है, लेकिन ये हाइब्रिड में है। और ये मेरे फूल इसमें जो है अगस्त से लेके और पूरी सर्दी तक फ्लावरिंग देता है ये पौधा मेरा। इसमें गर्मी जब ज़्यादा होती है तो इसमें फ्लावर आना बंद हो जाते हैं। तो देखिए इस तरीके से कली पड़ जाती है, एक दो कली पड़ी थी तो इसलिए मैंने इस वीडियो को सोचा बना लेती हूँ और आपको बता देती हूँ कि ये किस वजह से पड़ी है। देखिए एक तो इसमें ना मिलीबग का अटैक हो जाता है बहुत जल्दी, जैसे ही कलियाँ बननी स्टार्ट होती है ना गुड़हल पे तो सबसे पहले ये प्रॉब्लम आती है इसमें मिलीबग की। और इस पौधे को जो है ना बहुत अच्छा रिच न्यूट्रिशंस चाहिए होते हैं, नाइट्रोजन, एनपीके, फास्फोरस, पोटाशियम जैसे ये न्यूट्रिशंस इसको बहुत ज़रूरी है। तो अगर आप ये एक बार दे देंगे और सोचेंगे अब दो तीन महीने के लिए छोड़ देते हैं, तो एक बार आप फ्लावरिंग ले लेंगे, लेकिन दोबारा से ये प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है। तो इसमें आपका ही लॉस होगा अगर आप फर्टिलाइज़र टाइम से नहीं देते हैं तो। बरसात ख़त्म होने के बाद तो बिल्कुल फर्टिलाइज़र देना चाहिए, क्योंकि बरसात के टाइम पे जो है पौधे में मिनरल्स तो जाते हैं, कुछ न्यूट्रिशंस भी जाते हैं, लेकिन उसके बाद जो वो तेज़ धूप पड़ती है ना उसमें पौधा सर्वाइव नहीं कर पाता एकदम से।
उसमें जो है मिट्टी में इंसेक्ट आने स्टार्ट हो जाते हैं। तो उसके लिए मैं आपको बता रही हूँ, एक चम्मच के करीब हल्दी ली है। मेरे जो आप देख रहे होंगे कितना बड़े बाल्टी में मैंने इसको पोट, पौधे को लगाया हुआ है। एक चम्मच के करीब, डेढ़ चम्मच के करीब आप नीम खली का उपयोग कीजिए। और आधी चम्मच के करीब मैंने लिया है, ये चूना है लाइम जिसको बोलते हैं। ये आपको पान वाले शॉप पे इजीली मिल जाता है। इन चीज़ों को तीनों को मिक्स करके और आप पहले हल्की सी मिट्टी की गुड़ाई कर लीजिए। मैं अभी शाम के समय में ये कर रही हूँ। धूप अभी भी है हालाँकि, लेकिन फिर ज़्यादा एकदम से अंधेरा हो जाता है, इसलिए मैंने अभी वीडियो बनाई है। तो आप इसमें थोड़ी सी गुड़ाई कर लीजिए। गुड़ाई करके इन तीनों चीज़ को आप इसकी आ, मिट्टी के ऊपर डाल दीजिए अच्छे से। वैसे मैं अपने पौधे में ज़्यादा गुड़ाई करके मिट्टी निकाल कर फिर नहीं डालती हूँ, क्योंकि इसमें काफ़ी स्पेस है एक तो। और दूसरी बात, जब मैं कोई भी फर्टिलाइज़र डालती हूँ तो इसमें ऑलरेडी छुप जाता है वो नीचे, क्योंकि मेरे जो ये पॉट है, ये पौधा है जो मेरा काफ़ी बूशी हो रहा है, जिसकी वजह से ये स्टैम्प्स जो है नीचे से काफ़ी निकल के आ रही हैं। अगर आपको जानना है कि इस तरीके से मैंने इसको बूशी कैसे बना रखा और इतने फ्लावर मैं कैसे ले पा रही हूँ एक टाइम पे, इतनी कलियाँ बन रही हैं जो आप देख सकते हैं, हर स्टैम्प पे चार पांच कलियाँ एक साथ निकली हुई है। तो मैंने इसको एक साल से मैं इसको ट्राई कर रही थी बूशी बनाने के लिए। ये अभी तक काफ़ी लेंदी हो जाता, पर मैंने इसको लेंदी नहीं होने दिया, इसको मैं ट्रिम करके बूशी बनाए रखा है। तो देख रहे हैं आप कितनी सारी कलियाँ अभी दिखाई दे रही होंगी और ये अब रोज़ फ्लावरिंग देने वाला है। तो आप ये ज़रूर महीने में एक बार ऐड कर दीजिए जो मैंने आपको बताया है। दूसरा, जब आप पानी देते हैं ना तो स्प्रे की मदद से देते रहिए, मतलब दो तीन दिन के गैप में अगर देते हैं तो भी चलेगा, क्योंकि जो स्प्रे से आप इसको ज़्यादा पानी इसकी स्टैम्प पे देंगे, इसके पत्तों को धोएंगे ना, तो इसके अंदर जितने भी इंसेक्ट या मिलीबग्स की प्रॉब्लम या चींटी की प्रॉब्लम होती है वो हटती जाएगी और ये ज़्यादा नहीं बढ़ेगी। ज़्यादा बढ़ने के बाद पौधा मरने लग जाता है। फिर जो इसका ख़ास मैंने फ्लावरिंग के लिए जो बनाया है वो ये है। इसमें मैंने क्या-क्या डाला है मैं आपको बता देती हूँ। तो ये मैं दो चम्मच के करीब इसको भी अपनी जड़ों में दे रही हूँ और ऊपर से फिर इसको हम पानी दे देंगे। ध्यान रखें कि पानी पौधे को पहले ना दिया हो आपने, थोड़ी मिट्टी ड्राई हो गई हो, जिसके बाद गुड़ाई करके ये सब डालकर फिर आप पानी दें। जो ये दो चम्मच मैंने डाला है ना, मैंने इसमें ऑनियन पील जो ड्राई होती है ना ऊपर के छिलके, उसको सुखा के रखे हुए थे। हालांकि वो सूखे होते हैं लेकिन फिर भी धूप लगा दीजिए, और कुछ बनाना के छिलके आप ले सकते हैं। मैंने पहले से इनको ड्राई करके रखा हुआ था तो मैं मिक्सी में ग्राइंड करके ले आई हूँ। दो चम्मच के करीब, तीन चम्मच के करीब हर दस से पंद्रह दिन के अंदर दे दीजिए, जब तक फ्लावरिंग अच्छे से नहीं होती है। फ्लावरिंग होने के बाद आप पंद्रह पंद्रह दिन में ये देते रहेंगे और प्लस आप इसमें सरसों पाउडर का भी यूज़, मतलब सरसों खली का पाउडर जो होता है, मस्टर्ड केक पाउडर, उसको भी एक चम्मच महीने में ऐड कर लेंगे अगर फर्टिलाइज़र के साथ ही, तो भी आपका पौधा बहुत अच्छे से, इसके जो पत्ते में दिक्कत आती है ना वो नहीं आएगी, इसकी ग्रोथ फास्ट होगी और आपका पौधा अच्छे से फ्लावरिंग देगा। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद।